ये देख रहे हैं टेक्निक्स फॉर paragraph development. जो पैराग्राफ डेवलप करने हैं उसकी टेक्निक्स क्या हैं। पांच टेक्निक्स हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, ये पूछा जा सकता है आपसे कि what are the five techniques for paragraph development. हमने paragraph development क्या है उसको पढ़ लिया है। अभी हम क्या देख रहे हैं, अभी हम देख रहे हैं कि क्या टेक्निक्स हैं, किस तरह से आप इनको आ, आ, देख सकते हैं। अब इसमें टेक्निक्स देखिए जी, फाइव टेक्निक्स हैं। इलस्ट्रेशन एक टेक्निक है, कंपैरिजन एंड कंट्रास्ट ये दूसरी टेक्निक है, कॉज एंड इफेक्ट ये तीसरी टेक्निक है, क्लासिफिकेशन चौथी टेक्निक है, प्रॉब्लम एंड सोल्यूशन ये पांचवी टेक्निक है कि कैसे आप पैराग्राफ को डेवलप कर सकते हैं। वन बाय वन इनको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं जी इलस्ट्रेशन टेक्निक। पैराग्राफ डेवलप करना है, it mean के टॉपिक को हमने एक्सप्लेन करना है, तो कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं कि एक टॉपिक है उसको इलस्ट्रेट कीजिए। जैसे अभी मैंने बताया, जो अभी हमने टेक्निक इस्तेमाल की that was illustration. Use examples to show, explain और प्रूव अ पॉइंट, कि आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसको एक्सप्लेन करने के लिए आप एग्जाम्पल्स इस्तेमाल कर सकते हैं, उसकी वजाहत कर सकते हैं उस पॉइंट को प्रूव करने के लिए, यानी explanation and examples. Good illustration में क्या होता है जी, make a point, give detail, आप उसमें एक पॉइंट अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो बयान करेंगे। Give detailed and specific example, detail देंगे और स्पेसिफिक एग्जाम्पल भी देंगे। Give enough example to get the point across, और इतनी एग्जाम्पल देंगे कि जो बात कही गई है वो बात समझ में आ जाए। जैसे आप इसको देख सकते हैं, इस इलस्ट्रेटिव पैराग्राफ की एग्जाम्पल को देखिए। Although they don't consider it stealing, अगरचे कि वो इसको चोरी नहीं समझते। Many people regularly take things from their jobs, बहुत सारे लोग अपनी नौकरी से घर चीज़ें ले जाते हैं। The most common items to disappear are pens and pencils that the employee almost unconsciously stuff into their purses and pockets. ज़्यादातर चीज़ें क्या है जी, पेन और पेंसिल्स हैं जो कि एम्प्लॉय आमतौर पर बेध्यानी में अपने बैग में, अपने पर्स में या पॉकेट में डाल लेते हैं। Over time they may accumulate a lot of them, और वक्त गुजरने के साथ साथ वो चीज़ें काफ़ी इकट्ठी हो जाती हैं। Another big item is all kind of papers. और कौन सी चीज़ है जी, मुख्तलिफ़ तरह के पेपर्स ऑफिस से ले आते हैं, pads of lined paper, little note pads और फाइल फोल्डर, ये फाइल फोल्डर ये घर ले आते हैं। Finally Finally, one of the most significant way people steal from their employer is by taking home samples of products the company makes. कि जो कंपनी बना रही है उसके लोग सैंपल ले आते हैं। Employee think they are entitled to these products and even give them to friends. Employee ये समझते हैं जी कि उनका हक है और वो चीज़ें अपने दोस्तों को भी देते हैं। These examples, these examples may not seem like stealing. ये एग्जाम्पल्स का मतलब ये नहीं कि वो चोरी, अ, हो रही है, but the result are the same, लेकिन नतीजा इसका सेम है। Extra cost to the company, company को एक्स्ट्रा कॉस्ट इनकर हो जाती है, which may result in lower pay raise, और जिसकी वजह से फिर वो तनख्वाहें नहीं बढ़ती क्योंकि कंपनी को लॉस हो जाता है। ये एक एग्जाम्पल। अब इसमें देखें, इलिस्ट्रेट किया गया है, चीज़ों को वजाहत किया गया है कि जो लोग, अ, मतलब ऑफिसेज से चीज़ें घर ले जाते हैं वो आमतौर पे उसको चोरी नहीं समझते, और कौन-कौन सी वो चीज़ें जो हैं वो ले जाते हैं उनके बारे में बताया गया है, इलिस्ट्रेट किया गया है, और उनका क्या व्यू है उसकी इलिस्ट्रेशन दी है, और उसका क्या नुकसान होता है उसकी वजाहत की गई है। तो इलिस्ट्रेटिव पैराग्राफ में हम किसी चीज़ को वजाहत करते हैं। दूसरी टेक्निक है जी कि कैसे पैराग्राफ डेवलप कर सकते हैं, एक टॉपिक के ऊपर कैसे मज़ीद लिखा जा सकता है। कंपैरिजन एंड कंट्रास्ट, हम चीज़ों को कंपेयर कर सकते हैं। जैसे कंपैरिजन एंड कंट्रास्ट में क्या होता है जी, show similarities and differences among people, ideas, situations और आइटम्स। यानी आप समझ लें कि सिमिलैरिटीज़ और डिफरेंसेस के बारे में बात करना, मुख्तलिफ लोगों के बारे में, मुख्तलिफ चीज़ों के बारे में, सिचुएशंस को कंपेयर करना। They are used to explain two subjects and help you decide between two options. कि आपको वो दो टॉपिक्स के बारे में या दो चीज़ों के बारे में एक्सप्लेन करते हैं और आपको डिसाइड करने में हेल्प, अ, मिल जाती है कि आप किस चीज़ को ऑप्ट करना चाहते हैं। इसमें क्या होता है जी, uses subjects that have enough in common to be compared contrast. कैसे सब्जेक्ट्स पे बात होती है कि जिसमें ऐसी बात हो कि जिसमें कंपेयर और कंट्रास्ट किया जा सकता है, कोई कॉमनैलिटी होनी चाहिए। Serve a purpose either to help reader make a decision or understand subject. इसका मकसद क्या होता है जी कि रीडर को हेल्प मिले, या तो कोई उसके बारे में फैसला करना चाहता है तो वो फैसला कर सके, या उसको समझना चाहता है तो वो समझ सके। Present several important parallel points of comparison, contrast. इस तरह के कई पॉइंट्स प्रेजेंट किए जाते हैं। Arrange points in a logical organization, और बड़े लॉजिकल तरीके से उनको तरतीब दिया जाता है। अब इसकी एग्जांपल देखते हैं जी। Compare and contrast paragraph example.
When they get lost while driving, women and men have very different ways to find the right route. Compare और कंट्रास्ट किया गया है कि जब ख़वातीन या मर्द रास्ता खो देते हैं तो वो किस तरह से रास्ता तलाश करते हैं। As soon as a woman thinks she might be lost, she will pull into a store or gas station and ask for direction. कि जब खातून को ये अंदाज़ा हो जाए कि वो रास्ता खो गया है उसका, यानी वो रास्ता भूल गई है, तो वो क्या करेगी, वो एक स्टोर में जाएगी या किसी पेट्रोल पंप पे जाएगी और उनसे पूछ लेगी। As she continues on, is she still not sure of the direction, she will stop again and ask someone else for help. कि जाते जाते अगर फिर उसको कंफ्यूजन होगी फिर वो पूछेगी। Until they know they are on the right track, women will continue to ask for direction. जब तक कि उनको पक्का यकीन ना हो जाए कि वो सही रास्ते पे हैं तो तब तक वो पूछती रहेंगी। इन कंट्रास्ट, ये अब कम कंट्रास्ट, इसके बरअक्स men would rather turn around and go home than stop. क्या होंगे जी, मर्द क्या करेंगे कि वो वापस घर चले जाएंगे and ask for directions. First, a man doesn't readily admit he is lost. मर्द आमतौर पे ये समझता है कि वो पहले तो जल्दी मानता नहीं कि वो रास्ता भूल गया है। When it is clear that he is, he will pull over and consult a map. वो मैप देखेगा। If he will still find himself lost, he will again pull out that map. वो दोबारा मैप देखेगा। Either the map will finally put the man on the right route, or as a last resort, he will reluctantly stop at a store or gas station and let his wife go in and ask for direction. Many battles of sexes have raged over what to do when lost in the car. तो ये क्या है जी, दोनों के बिहेवियर के बारे में कंपेयर किया गया, कंट्रास्ट किया गया है कि जब मर्द या औरत गाड़ी चलाते हुए रास्ता भूल जाएंगे तो वो किस तरह से बिहेव करेंगे। ये एक एग्जांपल है कंपेयर और कंट्रास्ट की। तो इस तरह से आप चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं। पैराग्राफ देखें, डेवलप पैराग्राफ बन गया। तीसरी टेक्निक है जी क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन में क्या होता है, क्लासिफिकेशन का मतलब क्या है, organizes or sorts people or items into category, कि चीज़ों को या लोगों को कैटेगरीज में डिवाइड कर देना। अ गुड क्लासिफिकेशन पैराग्राफ, एक अच्छा क्लासिफिकेशन पैराग्राफ क्या बताता है, make sense of a group of people or items by organizing them into category, कि वाज़ेह तौर पे वो चीज़ों को या लोगों को कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं। Uses useful categories Uses a single organizing principle and give example of what fits into each category. कि कैटेगरी बयान कर देते हैं और फिर एक सिंगल प्रिंसिपल को फॉलो करते हुए चीज़ों को यूजफुल अंदाज में कैटेगराइज करते हैं और वो एग्जाम्पल देते हैं जो ईच कैटेगरी के बारे में जो फिट होती है। एग्जाम्पल देखिए जी, क्लासिफिकेशन पैराग्राफ एग्जाम्पल क्लासिफाई करना है जी। Test question generally fall into categories depending on how they are answered, objective and subjective. The first kind, objective question, have definite right and wrong answer. Multiple choice, matching, and fill in the blanks question are objectives. Although they can be tricky because of their wording, most students prefer objective questions. The answer are readily there and the student just has to choose the right one. ये बता दिया गया ऑब्जेक्टिव के बारे में। Subjective test items such as short answers and essay questions have no single correct answer. There is a range of possible responses. Students have to know the information in order to answer each question and they have to present it in their own words. You can make a lucky guess on objective question, but subjective question does not offer hope for a student relying on a dumb luck. यानी ये देखिए क्लासिफिकेशन कर दी गई है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस ये होते हैं, सब्जेक्टिव क्वेश्चन ये होते हैं, क्लासिफाई कर दिया गया। ये क्लासिफिकेशन की एग्जांपल है किस तरह से पैराग्राफ आप डेवलप कर सकते हैं। Cause and effect, cause and effects में क्या होता है, एक कॉज बयान की जाती है और फिर उसके इफेक्ट्स के बारे में डिस्कस किया जाता है। Explain what's made an event happen and what occurred as a result. क्या हुआ जी कि कोई चीज़ क्यों हुई और फिर जब हुई तो उसका क्या नतीजा हुआ, इस चीज़ को बयान किया जाता है पैराग्राफ में। Clearly distinguish between cause and effect, इसमें वाज़ेह तौर पे बताया जाता है कि कॉज क्या और इफेक्ट क्या है। Give clear and detail examples of cause and effects, cause और इफेक्ट्स की बड़ी वाज़ेह एग्जाम्पल्स इसमें दी जाती हैं। कॉज एंड इफेक्ट्स एग्जाम्पल्स को हम डिस्कस करेंगे। Much to her surprise, lottery winner Sylvia Lee found that sudden wealth was a mixed blessing.
लॉटरी विनर सिल्विया ने कहा जी कि जो सडन वेल्थ है ये मिक्स ब्लेसिंग, मिक्स ब्लेसिंग का मतलब फ़ायदे भी है नुकसान भी है। The result were both good and bad. After her win was announced she was constantly hounded by people who wanted to sell her something. कि जब से उसको पैसे मिले लॉटरी के, उसके पीछे लोग लगे हुए हैं जो कुछ ना कुछ उसको बेचना चाहते हैं। She got an unlisted phone number, यानी उसने फ़ोन नंबर भी प्राइवेट ले लिया। But the more aggressive sales people just camped out on her doorstep. लेकिन ज़्यादा जो सेल्स लोग थे ऐसे लगता है जैसे उन्होंने डेरे लगा लिए उसके दरवाजे के बाहर। Another negative result was that people started treating her differently. लोगों ने उसको डिफरेंट अंदाज में ट्रीट करना शुरू कर दिया। I was shocked, उसने कहा जी मैं हैरान थी। Said Lee, everyone from the checkout clerk at the supermarket where I have shopped for years to my next door neighbor acted as though I had changed. उसने कहा जी कि मेरा घर के बिल्कुल पास सुपरमार्केट है जहाँ पे मैं हमेशा शॉपिंग करती हूँ, वहाँ पे जो क्लर्क है उसका रवैया बदल गया। I am still the same, लेकिन मैं सेम हूँ। I have just got money now, मेरे पास अब क्या है, पैसा। Lee admits though the most of the changes have been positive, कि ज़्यादातर जो चेंजेस हैं वो पॉजिटिव हैं। It's really a relief not worrying about money all the time, यानी तसल्ली है कि पैसे की परवाह नहीं है। I actually went on my first shopping spree ever and it was great, कि जब मैं अपनी फर्स्ट शॉप, शॉपिंग स्प्री होता है कि जब एक वक्त में ज़्यादा चीज़ें ख़रीदनी हो, कि जब फर्स्ट शॉपिंग पे गई तो ग्रेट एक्सपीरियंस है। क्या है? Lee expected that other new and unexpected result on her sudden wealth are yet to come. उसने कहा और भी अभी बहुत सारे इफेक्ट्स मुझे नज़र आएंगे, but she is not discouraged, लेकिन वो डिस्करेज नहीं है। So far at least, uh, the pluses, uh, far outweigh the minuses, कि फ़ायदे ज़्यादा हैं नुकसानात से। तो ये कॉज और इफ़ेक्ट की एक एग्जांपल है कि इस तरीके से भी पैराग्राफ डेवलप कर सकते हैं। लास्ट टेक्निक है जी प्रॉब्लम एंड सोल्यूशन। इसमें क्या होता है, presenting a problem then discussion the solution, solution को डिस्कस करना। इसकी एग्जांपल देखिए, selling homemade toys online is a challenge, ये प्रॉब्लम है। आगे एक्सप्लेन किया गया है, आगे उसका सोल्यूशन भी दिया गया है। Because consumer are accustomed to buying heavily advertised toys from the major chain store or well known websites such as Amazon dot com, होममेड टॉय ऑनलाइन बेचना क्यों चैलेंज है? क्योंकि लोग वो चीज़ें ख़रीदने के आदी हैं जो बड़ी हैवी एडवर्टाइजमेंट होती है और बड़ी वेबसाइट से, जिस तरह अमेज़न डॉट कॉम है। हाउएवर आगे उसकी, उसने एग्जांपल दी है, सोल्यूशन दिया है, if we develop an appealing website, अगर हम एक अच्छी अट्रैक्टिव वेबसाइट बनाएं, we can compete on the basis of novelty and quality. और नोवेलिटी यानी जिद्दत और क्वालिटी की बिना पर हम उनको कम्पीट कर सकते हैं। प्रॉब्लम बताई और फिर उसका सोल्यूशन बता दी। ये एक टेक्निक है जी, इस तरह से भी पैराग्राफ डेवलप किए जा सकते हैं। तो ये पांच आ, हमने टेक्निक्स के बारे में पढ़ा। आ, ये आपकी टेक्स्ट बुक से ही स्नैपशॉट लिया गया है। इसमें जिस तरह मैंने एग्जांपल बताई हैं, इलस्ट्रेशन उसका क्या मतलब है, आगे उसकी एग्जांपल हैं, कंपैरिजन एंड कंट्रास्ट उसमें क्या है उसकी एग्जांपल है, कॉज और इफेक्ट की एग्जांपल है, क्लासिफिकेशन की एग्जांपल है, प्रॉब्लम सॉल्विंग की एग्जांपल है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जी, इसको आप ज़रा गौर से स्टडी कर लीजिएगा, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्लासिफिकेशन है। आ, ये तो है जी फॉर्मेटिंग का। अब लास्ट हमारा जो टॉपिक है वो है फॉर्मेट विद द टेक्नोलॉजी, कि टेक्नोलॉजी का जब हम मैसेज कंपोज कर रहे हों तो कुछ फीचर्स हैं जिनको हमने इस्तेमाल करना है, आ, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ये डिटेल से जस्ट आपको पता होना चाहिए कि ये क्या चीज़ें हैं और आप कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। आप उनको इस्तेमाल करेंगे तो आपको कंपोज करने में, कंपोजिंग का प्रोसेस जो है वो ज़रा स्पीड अप हो जाएगा और आप कम वक्त में ज़्यादा काम कर सकेंगे। हम क्या कर सकते हैं जी, टेक, ये टेक्नोलॉजी के जो फीचर्स हैं यूज़ करते हैं, जैसे स्टाइल शीट और टेम्पलेट्स। आप इसको स्टाइल शीट की बजाय टेम्पलेट समझ लीजिए। जिस तरह वर्ड है तो वर्ड के अंदर कुछ टेम्पलेट्स बने बनाए होते हैं, उस टेम्पलेट्स को जब चूज़ करते हैं तो जस्ट आपने टेक्स्ट एंटर करना होता है, वो फॉर्मेटिंग खुद ब खुद हो जाती है। तो इस तरह से आपने लेटर लिखना है तो लेटर का फॉर्मेट होता है, सीवी बनाना है तो सीवी का फॉर्मेट है, रिपोर्ट बनानी है तो रिपोर्ट का फॉर्मेट टेम्पलेट दिया होता है। तो आप क्या फीचर इस्तेमाल कर सकते हैं कि मुख्तलिफ आप जो सॉफ्टवेयर्स हैं, जिस तरह वर्ड का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है तो वर्ड के टेम्पलेट्स आप यूज़ करें। कुछ स्मार्ट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, स्मार्ट डॉक्यूमेंट्स ऐसे होते हैं आप समझ लीजिए कि जिसमें कुछ चीज़ें आप फार्मूलाज लगा सकते हैं। जिस तरह एक्सेल है तो एक्सेल में आपको फार्मूला लगाते हैं तो उसमें आप वैल्यू एंटर करते हैं तो उसको प्लस माइनस एवरेज वो चीज़ें खुद ही लगा लेता है। तो ये स्मार्ट डॉक्यूमेंट्स भी आप यूज़ करें तो काफ़ी आपको हेल्प मिल जाती है। जिस तरह इफ़ कंडीशन अगर आप यूज़ कर लेते हैं एक्सेल के अंदर, तो एक्सेल के अंदर काफ़ी ज़्यादा फार्मूलाज होते हैं, तो उसको आप अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें, उससे आप ग्राफ्स डेवलप कर सकते हैं, उससे आप परसेंटेजेस निकाल सकते हैं। तो ये स्मार्ट डॉक्यूमेंट्स भी आपको आने चाहिए कि किस तरह से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये फीचर्स बड़ा इंपॉर्टेंट है, एक्सेल के अंदर ये फीचर है। मास्टर डॉक्यूमेंट होता है जी, एक ही डॉक्यूमेंट होता है, उसके अंदर बाकी डॉक्यूमेंट उसके साथ लिंक होते हैं। जिस तरह पावर पॉइंट प्रेजेंटेशंस होती हैं तो बनी बनाई प्रेजेंटेशन होती हैं, उनके साथ वो लिंक होती हैं, तो आप उसको एडिट करके कम वक्त में आसानी से प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। ऑटो कंप्लीशन में क्या होता है जी कि जैसे ऐसा होता है कि आपको चीज़ें लिख रहे होते हैं और आगे सजेशन आ जाती है जी कि पॉपअप हो जाती है कि इसका ये मतलब है, तो ये इन चीज़ों को ये फीचर्स अवेलेबल होते हैं, वर्ड में भी हैं, इसको आप इस्तेमाल करें। ऑटो करेक्शन का है कि जब आप लिख रहे हो अगर उसमें कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक है, स्पेलिंग की मिस्टेक है, तो बेशुमार ऐसे फीचर्स हैं जिनको आप इस्तेमाल करके ऑटो करेक्शन, बजाय इसके कि आप गलत स्पेलिंग लिखें, गलत करेंगे तो फ़ौरन आपको बता देगा कि इसके स्पेलिंग से सही ये है, तो ये ऑटो करेक्शन की फीचर्स भी आप इस्तेमाल करें। एंड नोट, फुट नोट, इंडेक्सेस का और टी ओ सी, ये सारी चीज़ें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। विज़र्ड्स हैं मुख्तलिफ। विज़र्ड्स क्या होते हैं कि जिसमें आप क्लिक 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 करते हैं और चीज़ें खुद ही डेवलप हो जाती हैं। जैसे एक्सेस के अंदर, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के अंदर आप डेटाबेस बनानी हो तो उसके मुख्तलिफ विज़र्ड्स आप यूज़ कर सकते हैं। मेल मर्ज है। मेल मर्ज क्या होता है जी कि ये वर्ड का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है कि अगर आपने लेट से हज़ार लोगों को एक डॉक्यूमेंट लिखना है और लेकिन आप चाहते हैं जी कि मैसेज एक ही है लेकिन हर एक का नाम और हर एक का एड्रेस और हर एक की डिटेल अलग हो, तो उसमें क्या होता है कि एक ही डॉक्यूमेंट बना के आप मेल मर्ज करते हैं तो वो आपके, आप समझ लें हज़ार डॉक्यूमेंट डेवलप हो जाएंगे और आपको हज़ार दफ़ा उसको लिखने की या कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जी जिनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं और टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके कंपोजिंग का जो प्रोसेस है उसमें आपको हेल्प मिल सकती है। तो ये हमारा जी चैप्टर कंप्लीट हुआ। इसमें जो क्वेश्चंस बनते हैं जिनको हमने डिस्कस किया, एक दफ़ा मैं रिव्यू करूँगा। और अभी तक हमने क्या पढ़ लिया है जी, identify the four aspects of being sensitive to audience need when writing business message, कि जब बिजनेस मैसेज आप प्रिपेयर कर रहे हो तो फोर एस्पेक्ट्स बताइए कि कैसे आप ऑडियंस की नीड्स के बारे में सेंसिटिव हो सकते हैं। ये एक पहला क्वेश्चन हमने पढ़ा था। Explain how establishing your credibility and projecting your company image are vital aspect of building strong relationship with your audience, कि अगर आप ऑडियंस से स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं तो आपकी क्रेडिबिलिटी और कंपनी का इमेज जो है वो किस हद तक इम्पॉर्टेंट है। तीसरा क्वेश्चन है जी, explain how to achieve a tone that is conversational but business like. कैसे एक कन्वर्सेशनल लेकिन बिजनेस लाइक टोन आप राइटिंग में लेके आ सकते हैं। Explain the value of using plain language, कि प्लेन लैंग्वेज इस्तेमाल करने का क्या फ़ायदा है, and define active and passive voice, इसके बारे में भी हम पढ़ चुके हैं। चौथा क्वेश्चन है जी, describe how to select words that are not only correct but also effective. बड़ी डिटेल से हमने डिस्कशन की है। Define the four types of sentences and explain how sentences style affect emphasis.
emphasize within the message, कि जो डिफरेंट टाइप के सेंटेंसेस हैं वो कैसे मैसेज के अंदर एम्फेसिस को चेंज करते हैं। और फिर आज जो हमने क्वेश्चन किया जी, define three key elements of a paragraph and explain and also list five ways to develop a coherent paragraph. बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, it's very important question, आज हमने बड़ी डिटेल से डिस्कस किया है। और आखिरी हमने पढ़ा है जी कि identify the most common software features that help you to craft business craft messages more efficiently. तो ये हमारा टॉपिक जी यहाँ पे कंप्लीट होता है। Uh, इससे रिलेटेड जो असाइनमेंट्स के क्वेश्चन है वो इंशाल्लाह एडमोडो में अपडेट कर दिए जाएंगे। यहाँ पे हमारा टॉपिक मुकम्मल हुआ। ये सेवन क्वेश्चन बनते हैं, इनको आपने एक दफ़ा देख लेना है और दोबारा इसको आप पढ़ लीजिएगा। और जो आपकी टेक्स्ट बुक है आप उसके एंड पे भी देखेंगे तो इन क्वेश्चंस के जो है वो बड़े प्रिसाइज से आंसर लिखे हुए हैं, वहाँ से भी आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। ठीक है जी, thank you very much.